जब से लॉकडाउन शुरू हुआ है, लोगों को टाइम पास करने के लिए कुछ ना कुछ चाहिए ही होता है। लोगों का टाइम पास होता रहे, इसके लिए हाल ही में दूरदर्शन पर रामायण को फिर से चालू किया गया था। साथ ही महाभारत को फिर से दिखाया गया था। लोगों ने इन दोनों सीरियल को काफ़ी पसंद किया और रामायण ने तो अपने नाम एक वर्ल्ड रिकॉर्ड भी कर लिया। रामायण अब तक का सबसे ज़्यादा देखे जाने वाला सीरियल का रिकॉर्ड अपने नाम कर चुका है। लेकिन हाल ही में एक और खबर सामने आ रही है, जिसके मुताबिक रामायण और महाभारत जैसे सीरियल एक बार फिर से टेलीकास्ट किए जाएंगे। पहले तीन मई तक लॉकडाउन था और रामायण के बाद उत्तरी रामायण का आखिरी एपिसोड चार मई को दिखाया गया था, लेकिन लॉकडाउन बढ़ा दिया गया है और सत्रह मई तक कर दिया गया है। इसको देखते हुए रामायण को फिर से दिखाने का फैसला लिया जा रहा है। लेकिन अब रामायण दूरदर्शन नहीं बल्कि दूसरे चैनल पर दिखाई देने वाली है। इसके बारे में बातचीत की जा रही है। एक बात ये भी है कि जब से रामायण शुरू हुई थी तब से दूरदर्शन की टीआरपी में चार चांद लग गए थे और दूरदर्शन अचानक से स्पीड में आ गया था। बाकी सभी चैनलों पर शूटिंग नहीं चल रही है, इसलिए कोई भी सीरियल नहीं दिखाया जा रहा है। सारे चैनल अपने पुराने ही एपिसोड को दिखा रहे हैं। इसके चलते हाल ही में कलर्स और स्टारप्लस में रामायण और महाभारत जैसे सीरियल अपने चैनल पर दिखाने का फैसला लिया है। और खबर ये आ रही है कि रामानंद सागर के महाभारत और रामायण को एक बार फिर से रीटेलीकास्ट किया जाएगा। इसको लेकर अभी कोई भी आधिकारिक टिप्पणी सामने नहीं आई है, लेकिन खबरों के मुताबिक ऐसी बात कही जा रही है कि इन दोनों चैनल पर ही ये सीरियल फिर से दिखाए जाएंगे। हाल ही में रामायण और महाभारत के चलते जहां दूरदर्शन की टीआरपी सातवें आसमान पर पहुंच गई है, वहीं बाकी सारे चैनलों का हाल कुछ अच्छा नहीं। शायद इसी के चलते इन दो बड़े Channels ने ये सीरियल अपने चैनल पर दिखाने का फैसला किया है। इस बात की अभी कोई आधिकारिक टिप्पणी नहीं आई है। ये सीरियल्स वापस से रीटेलीकास्ट किए जाएंगे या नहीं, ये किसी अधिकारी की टिप्पणी आने के बाद ही पता चलेगा। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.